Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अदिति शाह और आज के लेक्चर में हम कर रहे हैं class 11th accounts का आखिरी और आखिरी और फाइनल Chapter, जिसका नाम है Computers in Accounting. ठीक है, तो इस Chapter में हम क्या सीखने वाले हैं कि किस तरह से अभी आपने पूरा accounting करना सीखा मैनुअली, किस तरह से आपको लेजर बनाना है, किस तरह से आपको सारी चीज़ें करनी है, तो किस तरह से कंप्यूटर्स हमारा accounting में काम में आएगा ये हम देखेंगे। ठीक है, तो इस Chapter को जनरली सब छोड़कर चले जाते हैं कि एग्ज़ाम में हम नहीं पढ़ेंगे, लेकिन बच्चों ये Chapter इंपॉर्टेंट है, ना सिर्फ एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बट आपके नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, तो बहुत इजी सा Chapter है, ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो हम स्टार्ट करते हैं और आज हमारी आखिरी और लास्ट क्लास है class 11th की। तो अभी तक आपने बहुत अच्छे से पढ़ाई करी, बहुत अच्छे से समझा। बस मैं चाहती हूँ आज आप लास्ट क्लास में भी बिल्कुल अच्छे से ध्यान देके Chapter पूरा अच्छे से समझ लें। चलिए, तो concepts सबसे पहले आगे बढ़ते हैं। हमारा कंप्यूटर की डेफिनेशन क्या होती है, ठीक है, वो हम डेफिनेशन देख लेते हैं। बड़ी ही ईजी है, आपने अपने छोटी क्लासेस में भी कंप्यूटर Subject में ये डेफिनेशन पढ़ी होगी। ठीक, तो क्या डेफिनेशन है हमारे कंप्यूटर की भाई? Computer is an electronic machine. हाँ भाई, हमें तो पता है कंप्यूटर बिना इलेक्ट्रिसिटी के थोड़ी ना चलता है, कंप्यूटर को हमेशा इलेक्ट्रिसिटी लगती है तभी वो ऑपरेट करता है। तो computer is an electronic machine capable of making calculations. ठीक है, और क्या क्या कर सकता है भाई, क्या क्या कमाल दिखा सकता है, कैलकुलेशंस कर सकता है, स्टोर कर सकता है और एनालाइज कर सकता है डेटा को। ठीक है, जो भी उसमें आपने जितनी चीज़ें आप सेव कर देते हो, इतना सारा डेटा उसमें भर देते हो, उसको स्टोर करता है, उसको एनालाइज करता है and bringing out meaningful information by acting on a set of instructions. और उसको जिस तरह से आप प्रकार का इंस्ट्रक्शन दोगे उससे वो कुछ एक मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन का एक आउटपुट आपको जनरेट करके देता है। ठीक है, क्लियर हो गया। तो बहुत ही सिंपल डेफिनेशन है बच्चों। तो हमने क्या देखा, computer is an electronic machine. बस इसमें आपको मेन मेन जो पॉइंट्स है याद रखना है। इलेक्ट्रॉनिक मशीन है, capable of making calculation, storing and analyzing data and bringing out the meaningful information by acting on a set of instructions. ठीक, चलिए, तो ये आपने कंप्यूटर की डेफिनेशन समझ ली। अब समझ लेते हैं कि कंप्यूटर सिस्टम के एलिमेंट्स क्या होते हैं। तो जब भी एग्जाम में आपसे पूछे कि एलिमेंट्स ऑफ कंप्यूटर सिस्टम क्या है, तो ये तीनों आपके दिमाग में आने चाहिए, क्या? हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर और ह्यूमनवेयर। तो क्या होता है भाई हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर और ह्यूमनवेयर, ये इस एक डायग्राम में आपको तीनों चीज़ें समझ में आ जाएंगी। तो हार्डवेयर, जिन चीज़ों को हम छू सकते हैं, कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, ठीक है, फिर उसके बाद ये आपका, अ, स्क्रीन हो गया पूरा, इन सब चीज़ों को आप छू सकते हो, ये आपका क्या हो जाएगा, हार्डवेयर डिवाइसेस हो जाएंगे।
ठीक है, तो जितने भी टेंजिबल डिवाइसेस जिनको हम देख सकते हैं और छू सकते हैं, वो टेंजिबल डिवाइसेस हमारे सारे क्या हो जाएंगे, हार्डवेयर। ठीक, सॉफ्टवेयर क्या हो जाएंगे, जो उसके अंदर प्रोग्राम्स डले होंगे, जो इनटेंजिबल होंगे, जिनको हम छू नहीं सकते। सॉफ्टवेयर को कभी भी आप छू नहीं सकते, वो कंप्यूटर के अंदर रन कर रहे होते हैं। ठीक, तो वो आपके क्या हो जाएंगे, सॉफ्टवेयर। तो हार्डवेयर सॉफ्टवेयर समझ में आ गया। ह्यूमनवेयर कौन है भाई, ह्यूमनवेयर हम हैं जो उसको यूज़ कर रहे हैं, जो कंप्यूटर को यूज़ कर रहे हैं वो कौन हो गए, ह्यूमनवेयर। तो नाम में ही सारी चीज़ें छुपी हुई हैं बच्चों। ठीक, चलिए तो आगे पढ़ते हैं एक एक को। Hardware, they are the elements which are in physical existence, जिनका फिजिकल एग्जिस्टेंस है, जिनको हम देख सकते हैं, छू सकते हैं। जैसे कीबोर्ड हो गया, कंप्यूटर ये माउस हो गया आपका, ठीक है, प्रिंटर हो गया, इन सबको आप देख और छू सकते हो। जैसे keyboard, mouse, CPU, printer etcetera, ये सारे चीज़ों को आप छू सकते हो। ठीक है, तो ये हमारे क्या हो गए, हार्डवेयर। बड़ा ही सिंपल है। चलिए नेक्स्ट, सॉफ्टवेयर क्या क्या हो गए, they are the various kinds of programs used to operate computer and related devices, but इनको हम छू नहीं सकते। ठीक है, तो ये ऐसे कुछ प्रोग्राम्स हैं जो कंप्यूटर में रन करते हैं। जैसे क्या क्या, जैसे आप वर्ड, माइक्रोसॉफ्ट का आपका एक सॉफ्टवेयर रहता है, गूगल क्रोम हो गया, ठीक है, वीएलसी हो गया, और सबसे इंपॉर्टेंट आप लोगों को जानना वो है टैली। ये पूरा एक accounting सॉफ्टवेयर है बच्चों, जो आप ट्वेल्थ पास आउट करने के बाद अगर आप सपोज सीए करोगे या अगर कोई जॉब भी ज्वाइन करोगे आगे जाके फ्यूचर में, तो आप देखोगे कि जनरली बहुत मैक्सिमम कंपनीज जो हैं वो टैली यूज़ करती हैं अपने accounting करने के लिए। ठीक है, तो वहाँ पर आपको सिर्फ कुछ नहीं करना होता। टैली ऐसा सॉफ्टवेयर है जिसमें आपको सिर्फ और सिर्फ जर्नल एंट्री करनी है, बस। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना, उसके बाद आपको भूल जाना है। आपकी बैलेंस शीट तक का सफ़र जो है ये सॉफ्टवेयर तय कर, तय कर देगा। तो अच्छा, इतना सिंपल? यस, आप सिर्फ जर्नल एंट्री करते हो, उससे लेजर बनाना, उससे उसका, अ, ट्रायल बैलेंस क्रिएट करना और फाइनल Accounts बनाना, सारा काम, सारा काम कंप्यूटर करता है। तो मैम फिर हमने इतना सीखा क्यों? तो बच्चों अगर आप सीखोगे नहीं तो आप समझोगे कैसे कंप्यूटर में? आउटपुट तो आपको समझ में आना चाहिए ना। अगर आप फाइनल Accounts बनाना सीखोगे नहीं तो आपको कैसे पता चलेगा कि अच्छा ट्रेडिंग अकाउंट में क्या आ रहा है, प्रॉफिट एंड लॉस में क्या आ रहा है। ये सारी चीज़ें क्लासिफिकेशन सब आपको क्रिएट करने पड़ते हैं। ठीक है, तो इसीलिए आप देखोगे आगे जाके जब आप टैली सॉफ्टवेयर बहुत आपको काम में आने वाला है। तो ये सारे सॉफ्टवेयर्स हो गए। ठीक है, तो सॉफ्टवेयर्स को हम छू नहीं सकते, ठीक है, वो कंप्यूटर के अंदर ही रन करते हैं।
चलिए, ह्यूमन वेयर कौन हो गए भाई? हम हो गए। People interacting with the computer and executing the programs and software. तो जो लोग कंप्यूटर से इंटरैक्ट कर रहे हैं, ठीक है, और जो एग्जीक्यूट कर रहे हैं, जो भी प्रोग्राम्स रन करने हैं, जो भी सॉफ्टवेयर रन करने हैं, वो हो जाएंगे कौन? हमारे ह्यूमन वेयर। ठीक, तो आपने तीन एलिमेंट्स पढ़ लिए, क्या क्या? हार्डवेयर, जिसको हम जो फिजिकल एग्जिस्टेंस में है, जिसको हम देख सकते हैं, छू सकते हैं। सॉफ्टवेयर जिसको हम छू नहीं सकते, ठीक है, वो हमारे कंप्यूटर प्रोग्राम्स में अंदर रन होते हैं, ठीक है। और ह्यूमन वेयर जो यूजर्स हैं, जो कंप्यूटर को यूज़ कर रहे हैं, जो कंप्यूटर से इंटरैक्ट कर रहे हैं और प्रोग्राम्स या सॉफ्टवेयर उस पर एग्जीक्यूट कर रहे हैं, वो हो जाएंगे ह्यूमन वेयर। ठीक, अब देख लो कैपेबिलिटीज़ क्या है कंप्यूटर की। तो जब भी आपको आया कि कंप्यूटर की कैपेबिलिटीज़ क्या है, तो आपको ये सारी उसकी कैपेबिलिटीज़, उसकी काबिलियत क्या है, ठीक है, तो कंप्यूटर की क्या काबिलियत है, क्या कैपेबिलिटीज़ हैं, वो हम देख लेते हैं। तो एक है accuracy, reliability, speed, storage and retrieval and versatility. ठीक है, तो अब यहाँ पर देखते हैं एक एक करके। एक्यूरेसी, तो भाई कंप्यूटर जो है वो इंसानों से ज़्यादा एक्यूरेट है, ठीक है, क्यों? क्योंकि it performs job with high degree of accuracy, बहुत ही हाई डिग्री ऑफ एक्यूरेसी से वो जॉब्स को, वो टास्क को परफॉर्म करता है विदाउट एनी ह्यूमन एरर। ठीक है, हम लोगों से कई बार ह्यूमन एरर्स हो जाती हैं। कुछ चीज़ को कैलकुलेट आप मैनुअली जब करोगे, सपोज बहुत सारे फिगर्स हैं, तो कैलकुलेट करते टाइम आपसे कुछ प्लस वन या आपने नहीं देखा या आपसे कुछ गलत टोटल हो गया, तो आपका आंसर पूरा गड़बड़ हो जाएगा। लेकिन क्या कैलकुलेटर कभी गलती करता है टोटल करने में? नहीं करता। ठीक है, तो उसी तरह से कंप्यूटर भी कभी बहुत ही एक्यूरेटली सारे टास्क को परफॉर्म करता है, उसमें कोई भी ह्यूमन एरर्स होने के चांसेस नहीं होते हैं। ठीक, नेक्स्ट, कंप्यूटर बहुत ज़्यादा रिलायबल है, मोर रिलायबल देन ह्यूमंस। क्यों? क्योंकि भाई हम, हमारा कई बार ऐसा होता है कि हमारा मन नहीं है आज ये काम करने का, हम घर जाके बोलते हैं कि मम्मी आज पढ़ाई करने का मन नहीं है, उसके बाद भी मम्मी अगर पढ़ने बिठा देती हैं तो हम सिर्फ किताब खोल के या उसके अंदर कॉमिक्स को डाल के हम पढ़ते रहते हैं, उसके नीचे, नीचे मोबाइल को रख के चलाते रहते हैं, क्योंकि हमारा मन नहीं है। बट कंप्यूटर कभी ऐसा नहीं बोलता कि आज मेरा मन नहीं है या आज मैं थक गया हूँ या मैं बहुत बोर हो गया हूँ। ठीक है, कंप्यूटर चुपचाप उसको जो ऑर्डर दिया जाता है वो टास्क को परफॉर्म करता है। तो computer is more reliable than humans because वो कभी टायर्ड नहीं होता, वो बोर्ड नहीं होता, कभी उसको फटीग नहीं होता। ठीक, या कभी वो अपनी मनमानी नहीं करता कि आज मेरा मन नहीं है तो आज मैं काम नहीं करूँगा, आज आप करो मेरा काम, कभी ऐसा कंप्यूटर आपको नहीं बोलता। तो कंप्यूटर ज़्यादा रिलायबल हो गया। स्पीड, तो कंप्यूटर की स्पीड बड़ी तेज़ है। अब सोचो लाखों करोड़ों ट्रांजैक्शंस होते हैं बच्चों, आप सबको अगर मैनुअली कैलकुलेटर पे भी टोटल करने बैठे तो आपको पता नहीं कितना टाइम लग जाएगा। ठीक है, नॉर्मली तो मैनुअली तो मैं बोल ही नहीं रही, उसमें तो पता नहीं कितना टाइम लगेगा। लेकिन अगर आप कैलकुलेटर भी लेकर बैठे सारे चीज़ों को टोटल लगाने, तो भी आपको कुछ घंटे तो लग ही जाएंगे लाखों करोड़ों ट्रांजैक्शन का टोटल लगाने में। लेकिन कंप्यूटर उस चीज़ को एक सेकेंड में सारे मिलियंस ऑफ ट्रांजैक्शन का कैलकुलेशंस वो परफॉर्म कर देता है। तो हमेशा स्पीड बहुत ज़्यादा इसकी होती है। It has higher speed than humans, it performs millions of calculations per second. एक सेकेंड में वो मिलियंस ऑफ कैलकुलेशंस करता है, ठीक है। तो इसकी स्पीड भी ज़्यादा है। तो ये सारी काबिलियत हम पढ़ रहे हैं क्या क्या है। तो एक्यूरेट है भाई कंप्यूटर, रिलायबल है, स्पीड अच्छी है, स्टोरेज एंड रिट्रीवल। तो भाई खूब सारा डेटा, इतने इतने जीबी का डेटा आप अपने कंप्यूटर में स्टोर कर सकते हो। तो huge capacity to store in small physical space. अब सोचो इतना जीबी का डेटा होता है बच्चों, आप ज़रा सी हार्ड ड्राइव में सेव करके रख लेते हो, पेन ड्राइव में सेव करके रख लेते हो। कंप्यूटर आपका कितना डेटा, ज़रा सी एक रूम का एक कोना आपका ले लेता है बस, ठीक है। उतने ज़रा से में आपका कितना ज़्यादा डेटा उसमें सेव्ड रहता है, और जब आपको ज़रूरत हो आप जाके उस डेटा को रिट्रीव कर सकते हो, देख सकते हो, ठीक है। तो ये हमेशा इस चीज़ का बहुत फ़ायदा होता है कंप्यूटर्स के होने के कारण, ठीक है। तो कंपनीज़ का बच्चों कितना ज़्यादा डेटा होता है, सोचो कितने सारे ट्रांजैक्शंस होते हैं, कितने इंपॉर्टेंट डेटा, कितना कॉन्फिडेंशियल डेटा होता है, सब कुछ वो कंप्यूटर अपने अंदर स्टोर करके रखता है, ज़रा सी जगह लेता है बस। अब वर्सेटैलिटी मतलब क्या होता है बच्चों कि वो बहुत वैरायटी ऑफ टास्क परफॉर्म करता है, ठीक है। सिंपल भी होते हैं टास्क, कॉम्प्लेक्स भी होते हैं, ठीक है, खूब सारे टास्क। अब एग्जाम्पल आप देख लो, आप कंप्यूटर चलाते हो, कभी ऐसा तो होता नहीं कि आप एक टैब खोलो, आप दस टैब्स खोल रखे होते हैं, एक में आपका गेम चल रहा है, एक में आपका कुछ चल रहा है। हम लोग कई बार फ़ोन में देख लो, व्हाट्सएप खुला है, ये खुला है, दस चीज़ें खुली होती हैं। तो सिमिलरली कंप्यूटर में दस चीज़ें हो रही होती हैं, ठीक है। तो वो एक टाइम पे भी बहुत सारे टास्क कर सकता है, उसके अलावा अलग अलग प्रकार के भी टास्क कर सकता है, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा वर्सेटाइल होता है, बहुत ज़्यादा वेराइटी ऑफ टास्क परफॉर्म करता है। जैसे कैसे कैसे टास्क, बिजनेस से रिलेटेड टास्क हो गए, इंडस्ट्री से रिलेटेड टास्क हो गए, साइंटिफिक साइंस से रिलेटेड कुछ टास्क हो गए। कई बार रिसर्च, इतनी रिसर्च करते हैं साइंटिस्ट, तो वो लोग कंप्यूटर्स का इस्तेमाल करते हैं। टेक्नोलॉजिकल टास्क होते हैं, स्टैटिस्टिकल टास्क होते हैं, ये सारे टास्क वो परफॉर्म करता है। एक वन मैन आर्मी होता है कंप्यूटर, ठीक है। तो उसमें एक ही कंप्यूटर होता है और वो इतने सारे मल्टीपल और इतने वैरायटी ऑफ टास्क परफॉर्म कर सकता है। तो ये कैपेबिलिटीज आपने पढ़ ली कंप्यूटर की, क्या क्या हो गई भाई? एक्यूरेसी, एक्यूरेसी है, रिलायबिलिटी है, स्पीड है, स्टोरेज एंड रिट्रीवल है और वर्सेटैलिटी है, ठीक। तो ये सारे एडवांटेजेस हो गए, इसको एक बार नोट करो।
इसके बाद हम आगे बढ़ रहे हैं किस पे, लिमिटेशंस पे। तो भाई अगर हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, अगर अच्छाइयाँ हैं तो बुराइयाँ भी होंगी। अच्छाइयाँ आपने देख ली, बुराइयाँ क्या होंगी? देखो कंप्यूटर में तीन मेजर बुराइयाँ हैं। पहली, उसका खुद का दिमाग नहीं है, no intelligence of its own. जो ह्यूमन है, जो हम लोग हैं, यूजर्स हैं, हम उसको जैसा ऑर्डर देंगे वो वैसा आपको परफॉर्म करके देगा। उसका खुद का दिमाग नहीं है कि वो अपना दिमाग चलाएगा, ठीक है। जैसा उसमें प्रोग्रामिंग की होगी वो वैसा ही परफॉर्म करेगा, ठीक। दूसरा, डिसीजन मेकिंग, वो कोई डिसीजन नहीं ले सकता। सारे ह्यूमंस, वो आपको रिपोर्ट दिखा देगा कि भाई प्रॉफिट इतना हुआ है, लॉस इतना हुआ है, एग्जाम्पल के तौर पे, ठीक है। लेकिन अब इस प्रॉफिट को कैसे बढ़ाया जाए, लॉस को कैसे कम किया जाए, ये सारे डिसीजंस किसको लेने पड़ते हैं? हम इंसानों को ही लेने पड़ते हैं, ठीक है। तो ये डिसीजन मेकिंग नहीं कर सकता। Operates on pre defined instructions, तो इसको आप जैसे इंस्ट्रक्शंस डिफाइन करके दोगे उसी इंस्ट्रक्शंस पे आपका कंप्यूटर काम करेगा, ठीक है। ये अपने मन से कोई इंस्ट्रक्शंस डिजाइन नहीं करेगा। क्लियर हो गया? तो आपने लिमिटेशंस पढ़ ली तीन, क्या क्या है? Computer doesn't have intelligence of its own, it can't think और make decision on its own, it only runs on the instructions given to it by humanware, it operates on pre defined instructions. बस ये तीन इसकी मेजर लिमिटेशंस हैं, ठीक। तो इनको भी नोट कर लो, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो अभी तक हम सिर्फ बच्चों कंप्यूटर के बारे में ही सारी चीज़ें जान रहे थे। चलिए नेक्स्ट हमारा कॉन्सेप्ट किस चीज़ का है, इंफॉर्मेशन सिस्टम क्या होता है। तो इंफॉर्मेशन सिस्टम बच्चों क्या होता है समझ लेते हैं। उसके लिए सबसे पहले आपको समझना क्या ज़रूरी है कि डेटा क्या होता है। तो डेटा बच्चों कुछ नहीं बट एक रॉ और अनऑर्गेनाइज्ड इंफॉर्मेशन है, ठीक। अब वो क्या है एग्जाम्पल के तौर पे हम देख लेते हैं, ठीक। सपोज करो आपको एक डेटा दिया हुआ है, क्या कि आपको मार्क्स दिए हुए हैं अलग अलग, ठीक। तो जैसे आपको मार्क्स दिए हैं, किसी के चौदह नंबर आए हैं, ठीक है, किसी के साठ नंबर आए हैं, किसी के सिक्सटी फाइव आए हैं, किसी के एट्टी फाइव आए हैं, किसी के पाँच नंबर आए हैं, ठीक है, और किसी के आए हैं नाइन्टी। तो ये आपका डेटा हो गया, ये रॉ है, अनऑर्गेनाइज्ड है, ठीक है। लेकिन इसी डेटा को जब आपको इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करना है, तो इसी अगर डेटा को इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करके हम ये बोल दें कि more than fifty percent students scored marks greater than sixty, तो ये हमारी क्या बन जाएगी, ये हमारी इंफॉर्मेशन बन जाएगी। इस डेटा का कोई मीनिंग नहीं है, ये रॉ है और अनऑर्गेनाइज्ड है। बस इसी डेटा से हमने क्या निकाल लिया, इंफॉर्मेशन निकाल ली कि मोर देन, इसमें से 50% से ज़्यादा बच्चे, ठीक है, 50% से ज़्यादा स्टूडेंट्स ने 60 मार्क्स से ज़्यादा स्कोर किया है। तो ये आपकी इन्फॉर्मेशन बन गई डेटा से, ठीक। तो it is the data that is processed and has become useful. अब ये इन्फॉर्मेशन आपको क्या बन गई, यूजफुल। इस डेटा को देख के आप कुछ भी इंटरप्रेट नहीं कर पा रहे थे, सिर्फ आपको दिख रहा था कि हाँ मार्क्स दिए हुए हैं, बट इस डेटा को जब आपने इन्फॉर्मेशन में कन्वर्ट किया तो ये आपके लिए क्या बन गई, यूजफुल बन गई। क्लियर हो गया इतना? चलिए, इंफॉर्मेशन तो डेटा क्या होता है ये आपने देख लिया, इंफॉर्मेशन क्या होता है ये देख लिया। अब इंफॉर्मेशन सिस्टम क्या होता है? It is a integrated set of component for collecting, collect करेगा डेटा, स्टोर करेगा, प्रोसेस करेगा और उसको यूजर्स को कम्युनिकेट करेगा, वो हो जाएगा हमारा कौन, इंफॉर्मेशन सिस्टम। क्लियर हो गया? तो डेटा रॉ एंड अनऑर्गेनाइज्ड याद रखना। इंफॉर्मेशन, डेटा को प्रोसेस कर लेते हैं और वो यूजफुल हो जाता है, दैट इज कॉल्ड इंफॉर्मेशन। और इंफॉर्मेशन सिस्टम क्या है? इंटीग्रेटेड सेट ऑफ कंपोनेंट है जो कलेक्ट करता है, स्टोर करता है, प्रोसेस करता है एंड कम्युनिकेट करता है information to the users. Clear हो गया इतना? तो ये आपने पढ़ लिया। चलिए, तो इंफॉर्मेशन सिस्टम हो गया आपका। इसके बाद हम पढ़ रहे हैं ऑटोमेशन ऑफ accounting प्रोसेस। तो बच्चों पहले पुराने ज़माने में, ठीक है, अभी भी कई बार छो-, कुछ छोटे व्यापारी इस तरह से बनाते हैं, पूरी मैनुअल accounting करते हैं। उनकी ऐसी लाल कलर की किताबें होती हैं जिसमें आप बही खाता, लेजर और ये सब जर्नल पूरा, वो पूरा मैनुअली एक एक एंट्री वो हाथ से लिखते हैं, ठीक है। तो उन सब चीज़ों को, उतना टीडियस प्रोसेस को ईजी करने के लिए पूरा ऑटोमेट हो गया सिस्टम, सारी चीज़ें कंप्यूटराइज्ड हो गई। जैसे एग्जाम्पल, पहले आप पैसे लेने के लिए आपको हर बार बैंक में जाना पड़ता था, अब आप कहीं से भी एटीएम से आप पैसे विड्रॉ कर सकते हो, आपको बैंक में लाइन में लगने की ज़रूरत नहीं है। ये सारा ऑटोमेटेड प्रोसेस हो गया है, सारी चीज़ें, ठीक है। तो automation of accounting process means carrying out the accounting functions by means of accounting software where human intervention is minimum, ठीक है। इसका मतलब क्या हो रहा है, ऑटोमेशन ऑफ accounting प्रोसेस मतलब क्या हो गया, इस तरह से accounting को कैरी आउट करना, accounting फंक्शंस को कैरी आउट करना, ठीक है, through the means of accounting, किसी accounting सॉफ्टवेयर का यूज करते हुए कि जो ह्यूमन इंटरवेंशन है, ठीक है, किसी इंसान का इंटरवेंशन कम से कम हो, ताकि कम से कम एरर्स होंगी। एग्जाम्पल, इसका एक बड़ा ही प्यारा एग्जाम्पल है। जैसे आप क्या करते हो, इसमें देखो ये टैली सॉफ्टवेयर है, यहाँ पे हम बना लेते हैं, चलो ठीक है, ये आपके कंप्यूटर में टैली सॉफ्टवेयर है, तो बच्चों इसमें पता है आपको सिर्फ ह्यूमन इंटरवेंशन कितना होता है? ये आपका ह्यूमन है, ये आपका अकाउंटेंट रहता है, ठीक है। इसको सिर्फ और सिर्फ जर्नल एंट्री करनी होती है, तो बस इतना सा ह्यूमन इंटरवेंशन है कि इसको भाई अगर कुछ परचेज किया है तो परचेज एंट्री करना है, सेल हुआ है तो सेल की एंट्री करना है। तो बेसिक सी एक जर्नल एंट्री करता है ये टैली सॉफ्टवेयर पे, और ये टैली सॉफ्टवेयर जो है बाकी अंदर पूरा ये जर्नल एंट्री को प्रोसेस करके क्या आउटपुट दे देता है, ये लेजर्स बना देता है, ये आपका ट्रायल बैलेंस रेडी कर देता है, ठीक है, ये आपका ट्रेडिंग पीएनएल बना देता है और ये आपका बैलेंस शीट बना देता है, ठीक है। इनफैक्ट इसमें टैक्स कैलकुलेशन तक का ऑप्शन होता है, टैक्स तक कैलकुलेट कर देता है, जीएसटी कैलकुलेट करता है, सब कुछ करके दे देता है, ठीक है। बस उसमें आपको सिर्फ सेटिंग्स सही करनी पड़ती है, दैट्स इट। तो मिनिमम ह्यूमन इंटरवेंशन से ये एक सॉफ्टवेयर पूरी चीज़ों को प्रोसेस करके आपको पूरा आउटपुट देता है, ठीक है। वहीं पुराने ज़माने में एक ह्यूमन को ही जर्नल भी बनानी होती थी, लेजर्स भी बनाने पड़ते थे, ट्रायल बैलेंस, सब कुछ ह्यूमन को अपने हाथों से लिख लिख के लिख लिख के बनाना पड़ता था। अब क्या है, सिर्फ बैठो, जर्नल एंट्री करो, आपका काम खत्म। बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट भी आपका टैली बनाता है, आपको पता है ये चीज़। ये सारी चीज़ें जो आपने accounting में सीखी हैं, सारा चीज़ आपको टैली पे मिल जाता है, ठीक है। कभी अगर आपको मौका मिले तो ज़रूर ये सॉफ्टवेयर देखिएगा। चलिए, तो automation of accounting process means carrying out the accounting functions by means of accounting software, Tally जैसे example, where human intervention is minimum. तो सिर्फ ह्यूमन इंटरवेंशन हमारा यही हो रहा है, दैट्स इट, बाकी सारा काम हमारा सॉफ्टवेयर कर रहा है। तो इसमें हमारी एरर्स होने की चांसेस बहुत ज़्यादा, बहुत ही बहुत ही बहुत ही कम है, ठीक है। क्लियर हो गया इतना? चलिए, अब एडवांटेजेस क्या है कंप्यूटराइज्ड accounting की। तो आज आजकल पूरी accounting जो कंप्यूटर्स पे शिफ्ट हो गई है, कंप्यूटराइज्ड accounting हो गई है, उसके क्या फ़ायदे हैं देख लेते हैं। Large volume of transaction can be processed and stored with speed and accuracy. तो इतने सारे बच्चों ट्रांजैक्शंस होते हैं, हज़ारों लाखों ट्रांजैक्शंस होते हैं एक बिजनेस के, ठीक है, वो बहुत वो प्रोसेस कर लेता है सारा कंप्यूटर और उसको बहुत अच्छे से एक्यूरेटली स्टोर कर लेता है और स्पीड स्पीड में उसको कैलकुलेट करके पूरा अच्छे से मैनेज कर लेता है, ठीक है। तो large volume of transaction can be processed and stored with speed and accuracy. तो लार्ज वॉल्यूम ऑफ ट्रांजैक्शन जो है कंप्यूटर अच्छे से हैंडल कर पाता है, ठीक है। सिक्योरिटी, तो accounting data under the computerised environment is safer तो कंप्यूटर, कंप्यूटराइज्ड एनवायरनमेंट में जो हमारा डेटा है वो ज़्यादा सेफ होता है रादर देन जो accounting data under manual system. Suppose एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं, आपने पूरे अपने बही खाते, पूरे पेपर पे अपने रजिस्टर्स भरे हुए हैं, लेजर जर्नल सब आपने रख दिए, सारी आपने बुक्स में पूरे अपने accounting फिजिकल फॉर्म में पेपरों पे लिख लिख के आपने रखा हुआ है। सपोज आपके स्टोर रूम में आपने सेव कर उसको संभाल के रखा है, कोई चूहा आ गया, वो खा के चला गया, उसने कुतर दिया आपका पेपर, ठीक है, तो आप क्या करोगे, आपका तो डेटा पूरा लॉस हो गया। आग लग गई तो पूरा डेटा जल गया आपका, पेपर जल गए सारे, पूरे Accounts आपके ख़त्म, ठीक है। लेकिन कंप्यूटर के साथ ये दिक्कत नहीं होती, तो इसलिए आपका कंप्यूटर में डेटा ज़्यादा सेफ है rather than the manual system. आया समझ में? इसलिए आपको ऐसा एक सिंपल से एग्जाम्पल के थ्रू बता दिया। लोअर कॉस्ट, तो भाई इतना, इतने पेपर, इतने बंडल और बहुत मैनुअल सिस्टम में इतनी ज़्यादा, इतनी ज़्यादा परेशानी और इतनी ज़्यादा डिफिकल्टी होती है बच्चों, तो उसका कॉस्ट मैनुअल, मैनुअली Accounts को मेंटेन करने का कॉस्ट बहुत ज़्यादा होता है रादर देन आप एक कंप्यूटर पे अपना कॉस्ट आपका बहुत कम आएगा accounting करने का, ठीक है। तो कॉस्ट भी लोअर है भाई। लेस पेपर वर्क, पेपर कितना कम यूज़ होता है सोचो, आपके नहीं तो पता नहीं कितने सालों के कितने पेपर यूज़ हो जाएंगे आपके जर्नल, लाखों ट्रांजैक्शंस की जर्नल एंट्री, लेजर बनाने में, खुद आप इमेजिन करके देखो। वहीं पर यहाँ पे आपको कुछ भी paper work, hardly any paper work लगता है। एक्यूरेसी, एक्यूरेसी होती है बच्चों, क्यों? क्योंकि ह्यूमन इंटरवेंशन बहुत कम होता है, ठीक है। पूरा चीज़ें सारी प्रोसेस जितनी भी होती है वो कंप्यूटर करता है, तो बहुत एक्यूरेटली करता है और ह्यूमन एरर्स होने के चांसेस निल के बराबर होते हैं। अपडेटिंग, सपोज आपने कोई डेटा ऐसा है जो आपको अपडेट करना है, ठीक है, तो वो आप इजीली कंप्यूटर में अपडेट कर सकते हो rather than in manual system. तो ये सारे आपके एडवांटेजेस हो गए, ठीक है। तो लार्ज वॉल्यूम ऑफ ट्रांजैक्शन अच्छे से हैंडल करता है, आपका डेटा सिक्योर्ड रहता है, कॉस्ट लो है, पेपर वर्क कम है, एक्यूरेट है और आप इजीली अपना डेटा अपडेट डेट कर सकते हो इस पर, ठीक। तो ये सारे आपके एडवांटेजेस हो गए। डिसएडवांटेजेस क्या है कंप्यूटराइज्ड accounting के? तो कंट्रोल्स पहला डिसएडवांटेज है ये बच्चों, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लो क्योंकि जनरली ये आपके लिए बहुत ज़्यादा रेलिवेंट है, तो ये पूछा जा सकता है। तो advantages of computerised accounting and disadvantages क्या होते हैं ये आप देख लेते हैं। तो controls, controls, if adequate controls are not built and where built are not following, it can lead to loss of data. It is important to take backups at regular interval. तो बच्चों क्या होता है, कई बार अगर हमने रेगुलरली बैकअप नहीं लिया तो कई बार कंप्यूटर के अलग-अलग फैक्टर्स होते हैं जिसके कारण हमारा डेटा लॉस हो सकता है। अगर प्रॉपरली कंट्रोल्स नहीं लगाए गए, ठीक है, तो हमारा डेटा लॉस हो सकता है।
ठीक है, जिसका जो भारी पड़ सकता है हम लोगों को। तो इसीलिए रेगुलर इंटरवल्स पे बैकअप लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पहला आपका हो गया कंट्रोल्स, कि एडिक्वेट कंट्रोल लगाना बहुत ज़रूरी है, ठीक। डेटा करप्शन बाय वायरसेस, तो कई बार क्या होता है कि आपके कुछ चीज़ों के कारण आपके कंप्यूटर में वायरस आ जाते हैं, ठीक है, या प्रॉपरली स्कैन नहीं किया होता वायरस, एंटीवायरस ने, तो वो आपका डेटा खा जाता है, ठीक है, आपका डेटा लॉस हो जाता है वायरसेस के कारण, ठीक है। तो ये एक कारण है कि data corruption by viruses. Trained computer operator, तो भैया आपको अगर कंप्यूटर चलाना है, ठीक है, या कंप्यूटर पे accounting करनी है, तो उसके लिए जो अकाउंटेंट है उसको भी वो सॉफ्टवेयर आना चाहिए या उसको वो समझ में आना चाहिए, तभी वो इंसान आपकी accounting कर पाएगा, ठीक। अगर उसको सॉफ्टवेयर ही यूज़ नहीं करना आता तो वो कैसे करेगा? तो इसलिए ट्रेंड कंप्यूटर ऑपरेटर होना ज़रूरी है। तो ये क्लेम हर कोई नहीं कर सकता। आप एक फिफ्थ क्लास के बच्चे को बिठा दोगे accounting करने तो वो नहीं कर पाएगा, ठीक है ना। तो उसके लिए पूरी ट्रेनिंग चाहिए होती है, ट्रेंड इंसान चाहिए होता है। लिमिटेशंस ऑफ सॉफ्टवेयर, तो बच्चों क्या होता है, सॉफ्टवेयर भी किसने बनाया, इंसान नहीं बनाया, तो वो अपने एक्सपीरियंस के बेस्ड पे सॉफ्टवेयर को क्रिएट करते हैं। तो कई बार सॉफ्टवेयर में कुछ प्रॉब्लम ऐसी आ जाती है जो रिजॉल्व करना मुश्किल हो जाता है, ठीक है, जिसको, जिसका क्या सोल्यूशन है वो सॉफ्टवेयर नहीं उसका सोल्यूशन निकाल पाता। क्लियर है? क्योंकि वो भी एक स्पेसिफिक, उतना ही स्पेसिफिक होता है जितना हमारे ह्यूमंस ने सॉफ्टवेयर क्रिएट किया होता है, ठीक है। जो लोगों ने सॉफ्टवेयर क्रिएट किया है, जिस एक्सपीरियंस से क्रिएट किया है, तो उसका एरिया उतना ही होता है, ठीक है। कई बार आप कुछ ऐसे चीज़ें करवाना चाहते हो सॉफ्टवेयर से जो वो करने में सक्षम नहीं होता, तो सॉफ्टवेयर के भी कई लिमिटेशंस होते हैं। तो ये सारे डिसएडवांटेजेस आपके हो गए, ठीक है, कंप्यूटराइज्ड accounting के। चलिए लास्ट टॉपिक हम पढ़ लेते हैं, accounting सॉफ्टवेयर। Accounting सॉफ्टवेयर क्या किन किन प्रकार के होते हैं? तो पहला होता है हमारा रेडीमेड सॉफ्टवेयर। रेडीमेड सॉफ्टवेयर मतलब जैसे रेडीमेड कपड़े होते हैं कि बस बन गया सबके जनरल, जनरल यूज़ के लिए, ठीक है। तो it is developed for general users, जैसे टैली हो गया, बिजी हो गया, ठीक है। ये कुछ ऐसे सॉफ्टवेयर्स हैं जो जनरल यूजर्स के लिए कोई भी यूज़ कर सकता है, ठीक है। तो इस तरह से ये हो गया हमारे रेडीमेड सॉफ्टवेयर। कस्टमाइज सॉफ्टवेयर, अब कस्टमाइज सॉफ्टवेयर मतलब क्या? सपोज कोई रेडीमेड कपड़ा है, है ना, उसमें आप चाहते हो कि आप थोड़ा कुछ एडिशन करवा लो, कुछ एम्ब्रॉयडरी करवा लो, है ना, या कुछ नए बटन्स लगवा लो, तो वो आपके हिसाब से कस्टमाइज हो जाएगा, लेकिन है वो रेडीमेड, ठीक है। सपोज रेडीमेड शर्ट है, तो रेडीमेड शर्ट है वो सारे यूजर्स के लिए आपके लिए लग जाएगी, ठीक है, यूज में आ जाएगी। कस्टमाइज सॉफ्टवेयर, उसमें सपोज आपने कुछ अलग एम्ब्रॉयडरी करवा ली आपकी शर्ट में, या आपने बटन लगवा लिए, तो वो शर्ट तो रेडीमेड थी बट उसमें आपने कुछ अपने छोटे चेंजेस करवा लिए अपने अकॉर्डिंगली, तो वो हो जाएगा कस्टमाइज्ड। तो कस्टमाइज सॉफ्टवेयर क्या हो जाएगा, making changes to readymade software. तो जो ऑलरेडी रेडीमेड सॉफ्टवेयर है उसमें कुछ छोटे मोटे चेंजेस करके उसको अपने हिसाब से कस्टमाइज करवा लेगा, तो वो हो जाएगा हमारा कस्टमाइज्ड सॉफ्टवेयर।
टेलर मेड सॉफ्टवेयर, तो टेलर के पास जाके अपने कपड़ा डाल के अपनी खुद की शर्ट बनवाई, वो हो जाएगा क्या, टेलर मेड। तो टेलर मेड सॉफ्टवेयर मतलब क्या कि किसी ऑर्गेनाइजेशन के लिए उसकी क्या रिक्वायरमेंट्स हैं। सपोज उसका accounting कुछ और ही अलग ही तरह से हो रहा है या उसका बिजनेस कुछ इस तरह का है कि वो टैली पे आप नहीं कर सकते, तो उसके हिसाब से वो अपना एक सॉफ्टवेयर बनवाए, बनवाते हैं, ठीक है। कई बार आप बैंक्स में देखिएगा तो बैंक्स में अलग सॉफ्टवेयर यूज़ होते हैं accounting के लिए, ठीक। तो यहाँ पर टेलर मेड सॉफ्टवेयर क्या हो जाएगा, designing and developing user specific software. तो यूजर को जैसा सॉफ्टवेयर चाहिए, ठीक है, जैसी आपको एग्जैक्ट शर्ट चाहिए, डिज़ाइन, कलर, सब कुछ आप चूज करोगे, ठीक है। वो रेडीमेड नहीं होगा, वो आपको टेलर से जाके बनवाना पड़ेगा। क्लियर हो गया? तो ये आपके accounting सॉफ्टवेयर हो गए, रेडीमेड सॉफ्टवेयर, कस्टमाइज सॉफ्टवेयर और टेलर मेड सॉफ्टवेयर। तो यहाँ पर बच्चों हमारा Chapter नंबर 21 पूरा कंप्लीट हो रहा है, ठीक है। और बधाई हो, आपका class 11th का पूरा कोर्स भी हमारा यहाँ पर कंप्लीट हो रहा है। आपके साथ ये जर्नी बहुत ही मज़ेदार रही, ठीक है। I hope आपने भी इंजॉय किया Accounts पढ़ना। हम बहुत जल्द class 12th भी स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। तो आप लोग बने रहिए और अच्छे से class 11th का Accounts अच्छे से पढ़िए, क्योंकि ये आपका बिल्डिंग ब्लॉक है, ये आपकी ईंट रखी है हमने, पहले बिल्डिंग की जो सबसे पहली ईंट है वो आपकी class 11th में आप पढ़ लेंगे, ठीक है। तो इसलिए सारे concepts क्लियर होने बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई भी दिक्कत हो, कोई भी डाउट हो, कमेंट सेक्शन में लिखिए, उसको हम अलग से डाउट सेशंस ले लेंगे एक बार, और उसके बाद class 12th का हम कोर्स सिलेबस स्टार्ट करेंगे। तो जल्दी मिलते हैं बच्चों, बड़ा मज़ा आया, thank you so much and.